तब मैं आगे इस कार्यक्रम की जो अध्यक्षता कर रही हैं हमारे बीच में वरिष्ठ प्रोफेसर जो हैं, दलित अस्मिता पत्रिका की संपादक भी हैं, प्रोफेसर Vimal Thorat मैम को ही मैं सीधे आमंत्रित करता हूं कि वो आज इस पूरे कार्यक्रम जो महाड़ आंदोलन है उसकी अध्यक्षता करें, वो मैम अपनी बातचीत को रखें।
धन्यवाद रजनीश और Anita, संजीव और रत्नाकर जी, आप सभी को मेरा सप्रेम जय भीम। और कल Mahad Satyagrah को, जो कि मराठी में चौदार तालाब का सत्याग्रह कहा जाता है, उसे पचानवे साल हो रहे हैं। और इस पचानवे साल की पूरी जो पृष्ठभूमि और उस पूरी इतिहास को हम यहाँ पर देखना चाह रहे हैं। और संजीव जी ने और रत्ना Ratan Lal जी ने काफी उस पर गहराई से चर्चा भी की है और रोशनी भी डाली है। तो ये जो पूरे भारतीय इतिहास में दलित दलितों के मुक्ति संघर्ष के रूप में जाना जाता है। जो मुक्ति संघर्ष की जब हम बात करते हैं तो मुक्ति किससे किससे मुक्ति पा, पाना चाह रहे थे? तो जिस धर्म व्यवस्था ने, जिस ब्राह्मणवादी सनातनी धर्म व्यवस्था ने जो मनुस्मृति का निर्माण करके जिन मूलभूत साधनों से, मूलभूत जो जरूरतें हैं उससे वंचित रखे गए पूरे समाज, जो दलित समुदाय जिसे जिन्हें अस्पृश्य और चांडाल कहा जाता था, तो उनके अपने अधिकार, जो मूलभूत अधिकार है, एक मानव अधिकार की का संघर्ष महाड़ से शुरू होता है, जिसकी अगुवाई बाबा साहेब Ambedkar ने की। ये एक बहुत बड़ी एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में ये संघर्ष माना जाता है, जिसे हम मुक्ति संग्राम के रूप में भी के रूप में भी रेखांकित करते हैं। अब पानी लेने की जो एक समस्या है, दलितों के पास पानी के कुएं नहीं थे क्योंकि उसकी अपनी उतनी आमदनी नहीं थी। तो अब वो क्या करे? क्या दिन भर कुओं पर या नदी के किनारे खड़े होकर गिड़गिड़ाते रहे तालाबों के किनारे पर कि मुझे पानी दीजिए अपने घड़ों घड़ों को लेकर? तो ये कतई जो जो ब्राह्मण व्यवस्था ने उनके ऊपर जो एक जबरदस्ती ये जो लादा था, एक गुलामी का, एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी गुलामी उनके ऊपर लादी थी कि पानी जैसी जो मूलभूत जरूरत है उसके लिए भी गिड़गिड़ाना पड़े। और ये बहुत बड़ी बहुत बड़ा ही एक अपराध हिंदू हिंदू धर्म व्यवस्था ने दलितों के साथ किया हजारों वर्षों तक। ये एक दो दस पाँच साल नहीं, हजारों वर्षों तक। तो इस हजारों वर्षों की जो एक निर्घुण जो परंपरा है, बहुत ही अमानवीय परंपरा, उसके खिलाफ एक आवाज उठाना एक उस ब्राह्मणवादी व्यवस्था को बहुत बड़ी चुनौती के रूप में हम इसे समझ सकते हैं, जानते हैं। Ratan Lal जी ने और चंदन ने काफी बातें यहाँ रखी है, लेकिन एक और पहलू पर मैं यहाँ पर रोशनी डालना चाहूंगी कि ये वो समय था जब असहयोग आंदोलन से देश में काफी आ, आ, काफी आंदोलित हो रहा था देश, जिसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस ने पहल लेकर आ, आ, उसमें पहल थी और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ एक असहयोग आंदोलन था। तो एक बहुत बड़ी पृष्ठभूमि के वहां बन रही थी। उधर केरला में पेरियार पेरियार जी का जो ब्राह्मणवादी आंदोलन भी जोरों पर था। वैकुंठ की का जो मंदिर प्रवेश का एक बहुत बड़ा आंदोलन वहां शुरू भी हो गया था। और उसी तरह से महाराष्ट्र में भी एक प्रगतिशील विचार विचारकों का, जो कि महात्मा ज्योतिबा फुले और सावित्रीबाई फुले की सत्यशोधक समाज की परंपरा से जुड़ा हुआ था। तो वो एक, जब बाबा साहब अमेरिका से लौटते हैं अपनी शिक्षा पूरी करके, तो ये पृष्ठभूमि उनके एक चारों तरफ उनकी पृष्ठभूमि थी। और बाबा साहब तो एक निश्चित निर्णय लेकर ही लौटे थे कि इस देश से जाति व्यवस्था का निर्मूलन हो। तब तक वो लिख भी चुके थे अपने उस निबंध में, जो कि पूरे देश में एक हम उसे अपने एक में एक बहुत बड़ा घोषणा पत्र हम उसके रूप में उसे जानते हैं। तो इस पृष्ठभूमि में जब डॉक्टर बाबा साहेब Ambedkar महा महाराष्ट्र में प्रवेश करते हैं, तो इस पृष्ठभूमि का उन्हें बहुत बड़ा फायदा भी हुआ और उन्हें एक एक अच्छा मौका भी मिला। तो जिसके बाद आ, कही गई है आ, पहले ही कि आ, जो आ, मुंबई विधान परिषद ने जो एक प्रस्ताव पारित किया था राव साहेब बोले की आ, की अध्यक्षता में, कि जितने भी सार्वजनिक स्थल है, क्योंकि ब्रिटिश सरकार का एक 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 हमें एक उसकी एक अच्छाई भी हमें रेखांकित करनी चाहिए कि चाहे वो जितने भी क्रूरतम तरीके से यहाँ के हमारे समता के और स्वतंत्रता के आंदोलन को कुचलते रहे हैं, लेकिन दलितों को, जिसका जिक्र चंदन ने भी किया है ना, संजू ने किया है, Sanjiv Chandan ने, कि जितनी भी आर्मी में दलितों का पहले प्रवेश था और उसके कारण दलितों की एक पीढ़ी जिसमें रामजी Ambedkar भी है, बाबा साहब के पिता, जो सूबेदार के पद पर काम कर रहे थे, तो उससे एक वर्ग जो है दलितों के बीच में से एक छोटा सा ही कही, मतलब गिने चुने लोग ही आ, ब्रिटिश ब्रिटिश आर्मी के संपर्क में आके समता का भाव उनके अंदर जग उठाता कि ब्रिटिशर्स चाहे इस देश पर राज जरूर कर रहे हैं, दबा रहे हैं, हमारी स्वतंत्रता को दबा रहे हैं, लेकिन हमारे साथ भेदभाव नहीं करते हैं। तो आर्मी में एक माहौल था और जहाँ पर बाबा साहब का जन्म हुआ और वो उसी वातावरण में वो बड़े हुए, उनकी शिक्षा दीक्षा भी सातारा के आर्मी स्कूल में हुई। तो ये तमाम चीजें जो थी, और फिर विदेश में उनका जाना, वहां से वहां वहां की उस सभ्यता से और वहां की संस्कृति से उनका जुड़ना, और एक बहुत बड़े एक बहुत बड़े भविष्य के सपने के साथ वो यहाँ पर लौटते हैं। तो उस समय जो बात कही गई कि चवदार तालाब का सत्याग्रह क्यों हुआ, उसके होने की ये जो पृष्ठभूमि है ये बहुत जरूरी जानना जरूरी है। तो तेईस में ये प्रस्ताव पास पारित होता है और छब्बीस तक इसको लागू नहीं किया जाता है, क्योंकि हर जगह पर ब्राह्मणवाद अपनी कट्टरता के साथ ये इस अधिकार को रोक रहा था। क्योंकि वही बात थी कि अगर पानी पर अधिकार अगर मिल जाता है या समता का अधिकार मिल जाता है तो दलितों को जो गुलामी की सांकलों में जो कड़ियों में बांध कर रखा है वो गुलाम नहीं रहेगा, वो वो अपनी स्वतंत्रता का उसे एहसास हो जाएगा, जिसको बाबा साहब ने भी यही कहा कि जब गुलाम को उसकी गुलामी का एहसास कराओ तभी वो अपनी बेड़ियों को तोड़ सकता है या तोड़ने की कोशिश कर सकता है। तो इस इस पूरे इस आंदोलन के पीछे ये सारा ये वैचारिक एक दर्शन भी है और एक बहुत बड़ी सामाजिक क्रांति, सांस्कृतिक क्रांति का एक बहुत बड़ा आगाज था, और जो कि भविष्य में होने वाले तमाम जो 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 बाद में आने वाले समय में जब बाबा साहब पहली बार ब्रिटिश काउंसिल में जो मिनिस्ट्री थी उसमें मिनिस्टर बने, लेबर मिनिस्टर बने, तब तक का जो एक पूरा समा, सम, समय है उसको भी हम अगर रेखांकित करें तो उसके उसकी शुरुआत जो होती है वो महाड़ के चौदह तालाब के सत्याग्रह से होती है।
ये एक बहुत ही बड़ा चिन्हित करने वाला एक संग्राम है, जो मुक्ति का संग्राम। अब मुक्ति के कई मायने हैं कि दलित दलितों दलितों की बस्तियां अलग रही है, उन्हें तमाम मनु मनु मनुस्मृति ने तमाम उनके अधिकार उसे वंचित किया, शिक्षा से वंचित किया, धन संपत्ति से, तमाम चीजों से उनसे वंचित किया। लेकिन पानी के ऊपर जो अधिकार न होना, ये दुनिया के किसी भी कोने में शायद नहीं होगा। और डॉक्टर बाबा साहब जब विदेश में पढ़कर आए तो उन्हें ये बात बहुत ज्यादा उनके अंतर मन में बहुत ज्यादा खलने लगी। और उस समय जो जो महाड़ जो कोंकण एरिया है, कोंकण एरिया में उस समय खोतेदारी, जो खोतेदारी जिसे कहते हैं कि वो सामंत शाही बहुत भयंकर रूप में फैली हुई थी, जिसमें दलित केवल इतना पीस रहा था कि मतलब उसकी कोई इंतहा नहीं है। और बाबा साहब ने उसके खिलाफ बहुत लिखा भी है, खोतेदारी के खिलाफ, और उसके ऊपर कानून भी बनाए हैं जब कानून मंत्री। तो उस समय रामचंद्र बाबा जी मोरे नाम के एक आ, आ, उस समय आ, काम कर रहे थे उस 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 एरिया में, महाड़ के एरिया में, और उन्होंने उससे पहले एक आ, पानी के लिए सत्याग्रह भी वो कर चुके थे, जिसमें उनका उन्हें बहुत उसमें उन्हें सफलता मिली थी। तो उन्होंने ही बाबा साहब को एक सम्मेलन के लिए आमंत्रित किया और ये एक बहुत सुनहरा मौका था बाबा साहब के लिए भी और तमाम दलित वर्ग के लिए कि डॉक्टर बाबा साहब का बाहर से विदेश से आना, उनकी जो एक चेतना जगाने का जो कार्य उन्होंने शुरू किया था, मूकनायक तब तक निकलना शुरू, पत्रिका का संपादन शुरू हुआ था और उसमें उसके जो आ, उनके जो लेख है, संपादकीय लेख जो है वो जन जन में चेतना जगाने का काम कर रहे थे। तो उनका मकसद एक पूरा तय था कि उन्हें करना क्या है और इस देश से जाति व्यवस्था का निर्मूलन करना है। तो ये एक बहुत ही सुनहरा मौका उन्हें वहां मिला और वहां जाकर उन्होंने इस सम्मेलन सम्मेलन को संबोधित किया। उनके साथ केवल दलित ही नहीं तो तमाम जो प्रगतिशील और जो उस समय के जो बहुत अच्छे सुधारक थे, समाज सुधारक, वो भी है जिस जिनका नाम पहले भी लिया जा चुका है। फिर मैं एक बार उनको उनके नाम लेना चाहती हूँ। सहस्त्रबुद्धे थे, अनंत चित्रे थे, शंकर भाई धारिया थे, तुला तुलजाबाई थे, तुलजा भाई, सुरेंद्रनाथ टिपणीस थे। इन समाज सुधारकों ने उनका बहुत साथ दिया। और टिपणीस जो थे, टिपणीस महाड़ के नगर पालिका के सदस्य थे और उन्होंने महाड़ के महाड़ का जो चौदह तालाब है ये उस उस प्रस्ताव को पहले ही पारित करवा लिया था, लेकिन वो पारित करने के बाद वो लागू नहीं होने दिया, क्योंकि लागू लागू करने के लिए जो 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 तैयारी चाहिए थी, जो मानसिकता चाहिए थी, वो अभी ब्राह्मणों के अंदर या सवर्णों के अंदर नहीं बनी थी। तो ये एक ऐसा मौका था कि जहां पर डॉक्टर बाबा साहब ने अपना वो जो ऐतिहासिक भाषण किया, जिसके कई एस्पेक्ट यहाँ पर अन्य वक्ताओं ने प्रस्तुत किए हैं, उसमें उन्होंने तीन चीजों के लिए उस घोषणा में उन्होंने जो तीन चीजें कही थी कि दलितों के साथ जो भेदभाव और अस्पृश्यता का जो व्यवहार किया जाता है, वो उनके वो जो काम करते हैं, उनको जो परंपरागत जो पेशागत काम उनको करने के लिए मनुस्मृति कहती है और मनुस्मृति के आधार पर जो वर्ण व्यवस्था बनी है, उस वर्ण वर्ण व्यवस्था के आधार पर उन्हें जो पेशागत काम जो दिए गए हैं वो कथित रूप से उनके लिए, मतलब सवर्णों के लिए वो गंदे काम है, वो गंदा माना जाता है, जो जिसमें तमाम जो आ, सफाई के है या जानवरों को उठाने के हैं, मरे जानवरों को उठाने के है, और गांव की सफाई करना या संदेश पहुंचाना और तमाम जो जिसे बलूतेदारी कहा जाता है मराठी में, बारह बलूतेदारी, तो बारह तरह के काम होते थे, लेकिन उसमें आमदनी ना के बराबर होती थी। आमदनी के नाम पर कुछ भी नहीं था, मतलब पैसे के रूप में, धन संपत्ति के रूप में कुछ भी नहीं मिलता। तो बाबा साहब ने पहली घोषणा की कि उस जिनको वो लोग सवर्ण लोग जिसे कथित रूप से गंदे काम कहते हैं, वो आपको छोड़ना पड़ेगा, वो आप छोड़ दीजिए, क्योंकि उसके कारण आपको अछूत कहा, अछूत माना जाता है और आपसे भेदभाव किया जाता है, अस्पृश्यता का अस्पृश्यता का पालन किया जाता है। दूसरी घोषणा उन्होंने की कि जो मरे हुए ढोरों का मांस खा, खाते हैं आप, मतलब परंपरा से खा रहे हैं, क्योंकि वो परंपरा इसलिए पड़ी कि उनके पास, वो तो बाबा साहब जानते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि ये भी एक कारण है कि हाँ हमारे साथ अस्पृश्यता का व्यवहार ये करते हैं कि उसे वो बहुत गंदा मानते हैं, क्योंकि जैसे ही हिंदुइज्म का उदय हुआ है, हिंदू धर्म का उदय हुआ है और बुद्ध धर्म का विलय हुआ, तो वेजिटेरियनिज्म और नॉन वेजिटेरियनिज्म को बीच में लाया गया। खान पान के तरीके से जाति को भी और ज्यादा कट्टर रूप से ये से माना गया, जान जानने लगा। और जो लोग पहले मांसाहार करते थे और हजारों पशुओं की बलि देते थे और उसके तमाम अलग अलग सब अवयवों को खाने में, पार्ट खाने में बहुत बहुत बड़ी बहुत अपने आप को भाग्यशाली मानते थे, मतलब जो यज्ञ करते थे वो वो उन्होंने जब मांस खाना बंद कर दिया, मांस खाना बंद नहीं किया। जब बुद्धिज्म का उदय हुआ तो अहिंसा का जो तत्व है, बुद्ध का जो सबसे बड़ा तत्व है अहिंसा, उसके कारण ये हत्या बंद हो गई। और अहिंसा बंद होने से, हिंसा बंद होने से अहिंसा का और करुणा का जो मार्ग लोगों ने अपनाया था और दया और शांति का, तो वो तो सारी दुनिया ही जानती है। तो बाबा साहब ने ये जो दूसरी बात कही कि इसके ये जो मरे हुए जानवरों का मांस खाना आप बंद करेंगे। और तीसरी, ये घोषणा नहीं थी, ये उन्हें उन्होंने उनसे एक संकल्प लिया था कि आप आज से ये बंद कर दीजिए। और तीसरा अहम बात उन्होंने ये कही थी कि उस मानसिक गुलामी से मुक्त होने की कोशिश कीजिए जिस जो आपको अछूत बनाती है। आप अपने आप को अछूत समझते हैं क्योंकि वो लोग कहते हैं, और इससे आपकी एक मानसिकता बनी है, मानसिकता बनाई जाती है, कोई पैदा तो नहीं होता है ना अछूत के रूप में पैदा। तो फिर कबीर कबीर जी की वाणी को आ, हम यहाँ पर ला ला, ला सकते हैं कि आ, ब्राह्मण और अगर क्षत्रिय अगर उसी और दलित भी शूद्र भी उसी वहीं एक ही जगह से पैदा होते हैं, तो ये भेदभाव क्यों है? तो इस तरह से बाबा साहब ये जो गुलामी की जो सबसे सबसे अहम कड़ी है कि जो कि आप अछूत, अपने आप को अछूत मानना छोड़ दीजिए। और मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ा ये घोषणा पत्र, मतलब उस समय के हिसाब से ये घोषणा पत्र जो फ्रांस में जो क्रांति हुई थी उस समय, उस उस क्रांति का ही एक बहुत बड़ा प्रभाव था कि इस तरह की जो यहाँ पर एक क्रांति हो और दलित जो समुदाय है जो हजारों वर्षों से पीस रहा था, उत्पीड़ित हो रहा था और शोषित हो रहा था और अपमानित हो रहा था, तो उस अपमानजनक स्थिति से उन्हें उबारने के लिए ये प्रयास ये था, ये कदम उठाया गया था। जो पानी पीना, तालाब के पानी को छूना और उस पानी पीना, ये मकसद नहीं था, वो एक सिंबलिक था। तो एक बहुत बड़ा एक ऐतिहासिक सिंबलिक एक इवेंट हम इसे माना जा सकते हैं, क्योंकि मूकनायक में जब बाबा साहब लिखते थे अपने संपादकीय, तो वो बुकनायक उस समय बंद हो चुका था क्योंकि आर्थिक स्थिति के कारण वो नहीं चला पा रहे थे। लेकिन जैसे ही महाड़ का सत्याग्रह से वापस आते हैं तो वो बहिष्कृत भारत की स्थापना करते, बहिष्कृत भारत मासिक की मासिक पत्रिका शुरू करते हैं और तमाम उनके ऊपर मतलब पूरे इस Mahad Satyagrah पर के आ, के आ, की आड़ में जो ब्राह्मणवादी समुदाय था, जो ब्राह्मणवादी लेखक वर्ग था या ब्राह्मणवादी सनातनी जितनी भी पत्रिकाएं थी, उनमें जो आरोप किए जा रहे थे और जो धमकियां दी जा रही थी, उसके लिए एक पत्रिका का होना बाबा साहब के बाबा साहब मानते थे इसके लिए बहुत जरूरी है। और आ, ये सारे जवाब जवाब उस, उन, उनको ये सारे जवाब बहिष्कृत भारत से वो दे रहे थे। और जो जो जाति व्यवस्था ने जो इस समाज में, भारतीय समाज में जो विघटन और विषमता के जो बीज बोए थे बोए हैं, उसको अगर खत्म करना है, उसे समूल नष्ट करना है, और अगर जो एक व्यक्ति के अंदर जो प्राकृतिक गुण होते हैं उसकी अगर सहभागिता नहीं होगी इस देश के विकास में या इस देश के बनाने में, उस समय तो देश स्वतंत्र नहीं था, लेकिन उसके एक बहुत बड़े समुदाय को भागीदारी कहीं पर उनकी निश्चित सुनिश्चित नहीं थी। केवल और केवल वो गुलाम के रूप में ही जी रहा था और उसके जो बारह बलुतेदारी के जो काम थे वो उसे करने होते थे और उसकी कोई आमदनी का कोई जरिया नहीं। तो बाबा साहब आने वाले भविष्य की चिंता उस समय कर रहे थे कि भविष्य में जो जो आज हम संविधान में जो देखते हैं कि आर्टिकल चौदह से आर्टिकल सत्ताईस तक जो तमाम अधिकारों की, जो प्रत्येक व्यक्ति के अधिकारों की जो सूची है उसमें और जो अधिकार उनके अंदर के दिए गए हैं, वो वहां से उसकी सोच जो है वहां से निकलती है, उसका स्रोत जो है वो मुक्ति का, महाड़ की मुक्ति संग्राम से निकलता है। और मुझे लगता है इस तरह से अगर हम देखें तो एक सामाजिक समता, स्वतंत्रता और गुलामी से मुक्ति और और छुआछूत से मुक्ति और जाति व्यवस्था से मुक्ति का ये एक बहुत बड़ा एल्गार था। और वो एल्गार सिर्फ नहीं था, मतलब कि एल्गार के रूप में ही नहीं था, तो वो पूरा भी किया गया। जब भारत के संविधान लिखने के लिए आ, उन्हें बुलाया गया, तो मुझे लगता है वो वहां पर आकर बाबा साहब के उस मुक्ति संग्राम की यहाँ पर आकर एक बहुत बड़े एक उसका विकसित रूप हमें दिखाई देता है। और वो तमाम जितने भी अधिकार उनसे वंचित किया गया हजारों वर्षों तक, उस उन अधिकारों को यहाँ पर हम पाते हैं कि संविधान हमें वो फिर से वापस देता है। और उस संविधान के कारण ही आज जो दलित समुदाय है, जो पिछड़ा समुदाय है, जो आ, आ, मुक्त विमुक्त समाज है, वो सारे ही समाजों का जो भी आज थोड़ा सा जो भी उन्हें हासिल हो रहा है वो उसी की वजह से हो रहा है। नहीं तो मुझे लगता है कि अगर इस देश का संविधान अगर कोई और लिखता, बाबा साहब की जगह अगर कोई और होता, क्योंकि सवर्णों की ही सारी सारी भर, भरमार तो उन्हीं की थी ना, तो उसमें से अगर गांधी या नेहरू उसमें से किसी को कहते कि आप देश का संविधान लिखिए तो वो कैसा होता। और आज जो संविधान की के कारण जो आज हम बात कर सकते हैं, जो स्वतंत्रता हमें मिली है, लेखन की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और तमाम जितनी भी जो मूलभूत अधिकार है उसकी, तो वो शायद शायद वो नहीं होता, वो शायद नहीं होता, क्योंकि संविधान में है इसलिए वो हम हमें यहाँ पर प्राप्त है। और मुझे लगता है कि ये जो एक मुक्ति संग्राम के रूप में हम जिसे चिन्हित करते हैं, वो मुक्ति संग्राम आने वाले भविष्य को एक बहुत बड़ा विशाल पटल पर बाबा साहब उसे देख रहे थे, समझ रहे थे और उसको पूरा करने की एक पूरी उनकी एक मंशा बनती। उसके बाद जो हुआ उसकी तो हम सभी हम सभी जानते हैं कि महाड़ के पानी, महाड़ के तालाब के पानी को छूने की जो सजा मिली है, जिसमें बहुत संख्या में महिलाएं थी, तीन सौ पचास पचासी के करीब महिलाएं उसमें शामिल थी। आप समझ सकते हैं कि उस समय जबकि महिलाओं में महिलाओं में या दलित समुदाय में ही चेतना का इतना विकास नहीं हुआ था और चेतनशील समाज नहीं था, अपने को अछूत मानकर इतने बुरी तरह से अपने को हर जगह पर एक गुलाम के रूप में आ, मानता था कि मैं गुलाम हूँ, मेरा तो जन्म ही इसलिए हुआ है कि मैं दूसरों की सेवा करूँ, इस पर विश्वास करने वाला। ये उस समय इतनी बड़ी संख्या में, मतलब जो जो दस्तावेज है उसमें साढ़े तीन हजार या चार हजार की संख्या में लोग इकट्ठा होकर महाड़ पहुंचते हैं, जिसमें साढ़े तीन सौ के करीब महिलाएं शामिल हो रही हैं, बच्चों को लेकर अपने छोटे छोटे बच्चों को गोदी में उठाकर वो चल रही है। तो हम देख सकते हैं कि मुक्ति मुक्ति का ये जो एहसास है, ये एहसास कितना बड़ा होता है, कितना मतलब इंसा, हर इंसान के अंदर वो होता है, बस उसे अभिव्यक्त करने का एक मौका मिलना चाहिए और वो अभिव्यक्त करने का मौका महाड़ के मुक्ति संग्राम ने दिया। तो मुझे लगता है कि आज हम पचानवी जिसकी पंचानवी वर्षगांठ मना रहे हैं, तो ये समता के जो समता और स्वतंत्रता का जो मूल्य हमें मिला है, न्याय का जो मूल्य हमें संविधान ने दिया है, उसके उसको फिर से हम यहाँ पर लागू होते हुए देखना चाहते हैं। और जितने भी अन्याय और अत्याचारों की जो भी पिछले सात वर्षों में संख्या बढ़ी है, जिसका जिक्र अभी किया गया था कि नेशनल क्राइम ब्यूरो का जो रिपोर्ट है, उस उसे देखने के बाद, उसके आंकड़े पढ़ने के बाद फिर ऐसे लगता है कि एक मन में डर पैदा होने लगता है कि इतने वर्षों का, इतने वर्षों से जो लोग काम कर रहे हैं, बाबा साहब ने पूरे जीवन को अपना समर्पण किया है और काम करते रहे हैं, जीवन भर अनथक काम करते रहे हैं, हमारे जैसे आपके जैसे सभी लोग इस पर जुटे रहे हैं, फिर वही समय लौट ना आए, ये एक बड़ी एक भया भयावह स्थिति सामने आ रही है। तो उसके खिलाफ फिर से महाड़ के जैसे सत्याग्रह या कालाराम मंदिर जैसे सत्याग्रह की हमें जरूरत नहीं पड़े, लेकिन जो मुक्ति का संग्राम है, जो मुक्ति का संग्राम की जो एक परिभाषा है और उसका जो एक हमारे दिलो दिमाग पर जो असर है, वो कहीं कम ना पड़े, वो कहीं कम नहीं होना चाहिए। वो हमारे अंदर जो जलती हुई एक आग की तरह जलता रहे और उसकी उसकी जो रोशनी फैलती रहे, ताकि आने वाला समय जो है हमारे आने वाली पीढ़ी के लिए एक मुक्ति का समय हो, एक मुक्त भारत में मुक्त नागरिक के रूप में वो अपना जीवन जीने की जिसका जो अधिकार है वो उसे मिले। क्योंकि जिस तरह से मौजूदा समय में जो मौजूदा सरकारें है, जो केंद्र सरकार है, जिस तरह के कानून और नियम लागू कर रही है, मुझे लगता है कि शिक्षा से फिर से हमें वंचित न होना पड़े, हमारे बच्चों को फिर से शिक्षा से वंचित करने की जो कोशिश की जा रही है, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है, अगर हम सब लोगों ने उसे पढ़ा भी है और जाना भी है और उस पर बहुत सारी चर्चाएं भी हुई है, तो ये और कुछ नहीं है, ये फिर से हमें शिक्षा से वंचित हमारे बच्चों को, आने वाली पीढ़ी को, बच्चों को शिक्षा से वंचित करने का एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है जिसे हम कभी पूरा नहीं होने देंगे और इसके लिए अभी से हमें बहुत सतर्क और बहुत सतर्कता से काम लेना होगा और बहुत उस संघर्ष को हमें कभी नहीं भूलना चाहिए। जैसे कि डॉक्टर बाबा साहेब बार बार कहते रहे हैं कि महिलाओं महिलाओं के बीच में जब भी वो भाषण करते रहे, महाड़ में उनके पच्चीस दिसंबर का जो मनुस्मृति दहन के बाद जो उन्होंने जो भाषण किया है वो बहुत ही ऐतिहासिक भाषण। वो सीधे महिलाओं से संबोधित करते हुए कहते हैं कि आप में वो बहुत बड़ी शक्ति है, आपके अंदर आपके अंदर वो एहसास भी है, मुक्ति का एहसास है, बस उसे जगाते रहो, जगा कर रखो और अपने आने वाली पीढ़ी को और अपने बच्चों को शिक्षा से शिक्षा से जोड़ो। और शिक्षित होने का जो अधिकार है जो मिला है, उस समय नहीं था जिस तरह से आज मिला है, लेकिन शिक्षित करने का जो एक बहुत बड़ा उन्होंने उस समय नारा दिया था, मुझे लगता है उसने इस पूरे देश के दलितों के अंदर जो चेतना जगाई है उसकी आ, उसकी कोई आ, मिसाल कहीं नहीं मिलेगी। ये एक बहुत ऐतिहासिक एक क्षण है कि जिसको हम आज फिर से याद कर रहे हैं और फिर से हमारे अंदर उस चेतना को जगा रहे हैं।
<clears throat> बहुत शुक्रिया रजनीश, और मुझे लगता है बातचीत बहुत अच्छी रही और मैं देख रही हूँ कि इस कार्यक्रम में वक्ताओं की भागीदारी और वक्ता अभी तक श्रोताओं की भागीदारी बहुत शानदार रही और अभी भी हमारे साथ तीस पैंतीस लोग जुड़े हुए हैं। और ये सही बात है संजीव, आपने जो कहा कि महाड़ जो आंदोलन है वो मानवीय अधिकारों और मानव अधिकारों का आंदोलन है। पहला ऐसा आंदोलन जिसमें इंसान की मूलभूत आवश्यकता के लिए लड़ाई की गई और ये लड़ाई तब से जारी होके हम ये कहेंगे कि आज तक जारी है। और जैसे कि हम कह ही रहे थे कि अभी भी पानी पीने की लड़ाई में दलित महिलाओं को बहुत पानी की जिल्लत सहनी पड़ती है। और लोग, अभी महाराष्ट्र की घटना थी जब हमारे एक व्यक्ति ने अपने लिए घर में कुआं खोदा अपनी पत्नी के साथ, क्योंकि उसको पानी पीने नहीं दिया जा रहा था। ये भी एक घटना घटी थी, उसने घर में ही कुआं खोद लिया। तो समय बदलने के साथ परिस्थितियां नहीं बदली हैं, बल्कि विकट हो रही हैं, विकट होती जा रही हैं। और Ratan Lal जी, आपने जो बोला कि वाकई ये लड़ाई डिग्निटी की है, ये जो है हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट की है। और जैसे जैसे हम सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी की तरफ बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे हमारे लिए चुनौतियां बढ़ती जा रही हैं। जो कि हमने देखा राजस्थान में कैसे एक यंग लड़के को मूछ रखने के लिए या मूछ ताव देने के लिए या ब्रांडेड कपड़े पहनने के लिए मार डाला। गुजरात में पिछले साल एक बच्चे को इसलिए मार डाला था क्योंकि वो बहुत खूबसूरत था और उसने एक अपर कास्ट लड़की से आ, से उसकी दोस्ती थी, उसकी खूबसूरती को आ, उसके चेहरे को ही कुचल दिया। और राजस्थान का तो हम जानते हैं कैसे ट्रैक्टर जो थे वो आ, उन पे चला दिए थे। तो ये चुनौती है और ये आ, पाँच साल बाद इसको सौ साल भी हो जाएंगे हमारे महाड़ आंदोलन को, पहली क्रांति मुक्ति के आंदोलन को, लेकिन स्थितियां एक ज़्यादा से ज़्यादा विकट हो रही हैं। Vimal Thorat जी का वक्तव्य बहुत अच्छा रहा। मैं कहूँगी कि जो दलित आंदोलन के जो मुख्य मुद्दे हैं वो जैसे जातिगत पेशों पे, जातिगत पेशे छोड़ा, एक लंबी बहस है जातिगत पेशे पे, और दूसरा मरे जानवरों का मांस ना खाना, ये तीसरा इसमें औरतों को उन्होंने कैसे समाहित किया। मुझे लगता है कि जो आज हमारी जो बातचीत हुई है वो पूरा एक आंदोलन के जो हमारे मुख्य बिंदु रहे हैं उन पे हमारी बहुत अच्छे से खुल के बात हुई है, चाहे वो किसी भी तरीके से। और तब से लेकर के आज की हमारी जो राजनीतिक स्थिति है, जो सामाजिक स्थिति है, जो सांस्कृतिक स्थिति है, उस पर हमारे वक्ताओं ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से अपनी बात रखी है। और बड़े खुशी की बात ये है कि हमारे साथ सभी ऐसे व्यक्ति रहे जिनका अपने अपने क्षेत्र में बहुत काम है, बहुत उनका सालों का आंदोलन से जुड़ाव रहा है। और हमारे जो साथ साथी थे वो लगातार इतने ज़्यादा बातें रख रहे थे, इतना सुन रहे थे कि लग रहा था कि आ, आ, मैं इसको देख करके मुझे लगता है कि चेतना का स्तर बढ़ रहा है, घटा नहीं है, बढ़ रहा है। क्योंकि चेतना का स्तर बढ़ रहा है इसलिए चुनौतियां भी बढ़ रही हैं। इसलिए जो एक तरह से जो Ratan Lal जी कहते हैं क्राइम रिकॉर्ड उठा के देखे तो आंकड़े बढ़ रहे हैं, उसका कारण यही है कि जो है वो हमारे बीच में जागरूकता आ रही है, हमारे बच्चों में जागरूकता आ रही है, हमारा यूथ जागरूक हो रहा है, यूनाइट होने की सोचता है, तो हमारा मॉरल डाउन करते हैं और बार बार मॉरल डाउन करते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि आ, हमारा समाज ऐसा है जो कि बार बार खड़ा होता है और उसने इस बात को साबित किया है। मैं अपनी एक कविता के साथ जो मैंने महाड़ आंदोलन पे लिखी थी उसके साथ हम इस कार्यक्रम को समेटेंगे। क्रांति धर्मा, ये बाबा साहब पर ही है और आज के दिन हम बाबा साहब को, बाबा साहब थे तो हम हैं, हम ये कार्यक्रम इसलिए भी करें कि बाबा साहब थे। हम विमल जी ने तो एक बहुत ही अच्छा, बहुत सारे साथियों के नाम गिनाए थे जो महाड़ आंदोलन में शामिल थे, साढ़े तीन सौ औरतों के साथ जो उन्होंने पूरा एक वो एक हमने उन सबको एक तरह से पुष्पांजलि अर्पित करना या हमारे संघर्ष के साथी के रूप में हमने आज ये दिन याद किया है। तो ये मेरी कविता है क्रांति धर्मा। प्रिय मित्र क्रांतिकारी जय भीम, जब तुम उदास होते हो तो सारी सृष्टि में उदासी भर जाती है। थके आंदोलन सी आंखें, नारे लगाने की विवशता, जोर जोर से गीत गाने की रिवायत नहीं तोड़ पाती तुम्हारी खामोशी। मुझे याद है उन्नीस सौ पच्चीस का वह दिन जब तुम्हारे चेहरे पर अनोखी रौनक थी। संघर्ष से चमकता तुम्हारा वह दिव्य रूप, वह सोने चांदी से मृदभांड उतर पड़े थे तालाब में यकायक। आसमान ताली बजा रहा था, सितारे फूल बरसा रहे थे।
यूं तो मटके पकते हैं आग में, पर उस दिन पके थे चवदार तालाब में। यूं तो मटके पकते हैं आग में, पर उस दिन पके थे चवदार तालाब में। आई थी एक क्रांति, तुम्हारी बहनें उतार रही थी हाथों पैरों और गले से गुलामी के निशान, और तुम दहाड़ रहे थे जैसे कोई बरसों से सोया शेर क्रूर शिकारी को देखकर दहाड़े। मुझे याद है आज भी वो दिन जब चारों तरफ जोश था, तुम बढ़ रहे थे क्रांति धर्मा, सैकड़ों क्रांति धर्माओं के साथ, उस ईश्वर के द्वार जिसे कहा जाता है सर्वव्यापी, पर था एक मंदिर में छिपा। उन्होंने रोका, बरसाए डंडे, पर तुम कब रुके, पर तुम कब रुके। तुम आग उगल रहे थे, उस आग में जल रहे थे पुरातन पंथी क्रूर ईश्वरीकृत कानून। हम गढ़ेंगे अपना इतिहास, की थी उस दिन घोषणा तुमने, दौड़ गई थी शिराओं में बिजली। हम गढ़ेंगे अपना इतिहास, की थी उस दिन घोषणा तुमने, दौड़ गई थी शिराओं में बिजली। उस दिन जो अभी तक दौड़ रही है हमारी नसों में, हमारे दिमाग में और हमारे विचार में। तो ये कविता है और मुझे लगता है कि पूरी जो है वो आज का आ, आज
बहुत
बहुत अच्छी कविता।
का जो आ, शुक्रिया।
जी।
और आ, मुझे लगता है कि जो आ, मैं अपने सभी वक्ताओं को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और कि इस कार्यक्रम में आपने शिरकत की। और इसके साथ मैं ये भी कहना चाहूँगी कि Dalit Lekhak Sangh आभार प्रकट करता है आपके समाज में किए जा रहे योगदान का। विमल दी, आपने बहुत काम किया समाज में और आप लगातार करती रहती हैं और हमारी प्रेरणा स्रोत है आप, लगातार कई सालों से जुटी हुई हैं। आपको देख के हमें भी प्रेरणा मिलती है काम करने की। Ratan Lal जी, आप लगातार AMBEDKarnama लेकर के आप सक्रिय हैं। आप अपने निजी जीवन कॉलेज से लेकर के यहाँ तक आपने जो संघर्ष किया, चूंकि आज हम संघर्ष की बात कर रहे हैं, महाड़ आंदोलन की बात कर रहे हैं, तो महाड़ आंदोलन जैसे ही ये संघर्ष चल रहे हैं। Sanjiv Chandan लगातार इतने सालों से जो है वो लगातार काम कर रहे हैं, तमाम तरह के समाज के जो वंचित तबके उनकी आवाज़ उठाते रहे हैं। तो हम आपको भी Dalit Lekhak Sangh की तरफ से आपका बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं और इसके साथ ही हम अपना यहाँ कार्यक्रम समाप्त करते हैं। और जय भीम, जय भारत।